हेलो दोस्तों दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है Active and Passive voice. और गाइज हम लोग इसे Basic से पूरा एडवांस लेवल तक सीखेंगे। और गाइज ये आपके हर एक एग्ज़ाम में पूछ लिए जाते हैं, चाहे वो बोर्ड का एग्ज़ाम हो, टेंथ का हो, ट्वेल्थ का हो, या फिर आपका competitive exam हो, जैसे कि डिफेंस का एग्ज़ाम हो, navy, air force, NDA, coast guard, सभी एग्ज़ाम में Active and Passive voice का एक क्वेश्चन आता ज़रूर है, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि एक एक नंबर से हमारी मेरिट बनती है। और गाइस हम लोग इसे पूरा Basic से पूरा एडवांस तक सीखेंगे। बस आपको वीडियो के एंड तक बने रहना है। बस आपको जो टेंस है उनका Basic पता होना चाहिए, तो आप Active voice को Passive voice में आसानी से चेंज कर सकते हैं। और गाइस अगर आपको टेंस का Basic नहीं पता है तो आप लोग Basic वाले टेंस देख सकते हैं, हमने प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप लोग वहाँ से उनके वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए गाइस आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो गाइस अगर बात करें, यहाँ पर हमारा टॉपिक दे रखा है Active and Passive voice. तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं Active फॉर्म क्या होती है। तो गाइस जो हमारा सेंटेंस होता है उसकी जो सिंपल स्ट्रक्चर होती है उसे को हम लोग कहते हैं Active voice. जैसे कि मान लीजिए अगर आपको कोई सेंटेंस दे रखा है तो उसमें सब्जेक्ट होता है, फिर हेल्पिंग वर्ब होती है या फिर वर्ब होती है, और फिर इसके बाद हमारा ऑब्जेक्ट दे रखा होता है। तो ये हमारा सिंपल सेंटेंस की स्ट्रक्चर होती है। यहाँ पर आपके लिए एक स्ट्रक्चर रख दी है Active voice की, जैसे कि एक सेंटेंस दे रखा है चिल्ड्रेन लाइक स्वीट्स। तो देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट दे रखा है, फिर हमारी वर्ब आ रही है और फिर ऑब्जेक्ट आ रहा है। तो ये Active voice की सिंपल सेंटेंस की स्ट्रक्चर है। और गाइज अगर बात करें Passive voice कैसे चेंज करेंगे, तो गाइज जो Active voice में जो ऑब्जेक्ट होता है, जो आपको दिख रहा होगा, ये जो ऑब्जेक्ट होता है उसे हम लोग Passive voice में सब्जेक्ट का वर्क करते हैं। यानी जैसे कि ये सेंटेंस Active voice में दे रखा है तो जो इसका ऑब्जेक्ट है ना वो, वो स-, अ, Passive voice में सब्जेक्ट का वर्क करेगा, यानी ये उठ के यहाँ पर आ जाएगा। और गाइज अगर बात करें जो Active voice का सब्जेक्ट होता है वो Passive voice में ऑब्जेक्ट का वर्क करेगा, यानी ये यहाँ पर उठ के आ जाएगा। तो गाइस चलिए बात कर लेते हैं Passive voice की फॉर्म कैसी होगी। तो Passive voice की जो स्ट्रक्चर होती है वो सबसे पहले जो पैस-, अ, Active voice में ऑब्जेक्ट होता है वो ऑब्जेक्ट आ जाता है यहाँ पर। और फिर बात करें जो हमारी वर्ब होगी या फिर हेल्पिंग वर्ब होगी फिर वो आएगी। और गाइस वर्ब की थर्ड फॉर्म Passive voice में यूज़ करते हैं। सबसे मेन बात, Passive voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करी जाती है। और फिर जो Active, Active voice का जो सब्जेक्ट था वो यहाँ पर ऑब्जेक्ट के तरीके यूज़ होगा। और गाइस Passive voice में ऑब्जेक्ट के पहले बाई प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं। चलिए गाइस हम लोग इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेते हैं। हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल दे रखा है Active voice, उसकी फॉर्म दे रखी है चिल्ड्रन लाइक स्वीट्स। तो गाइज ये हमारा सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। आप लोगों को ये तो पहचानना ही पड़ेगा, अगर आपको ये नहीं पता है तो आप लोग टेंस का Basic पार्ट जरूर देखिएगा, हमारे चैनल पर अपलोड है।
तो गाइज आप लोग यहाँ पर अगर बात करें तो चिल्ड्रन हमारा सब्जेक्ट हो गया, लाइक हमारी वर्ब हो गई और स्वीट्स हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। और मैंने आपको बताया था कि Active Voice को अगर Passive Voice में चेंज करना है तो Active Voice का ऑब्जेक्ट Passive Voice में सब्जेक्ट का वर्क करेगा। तो गाइज Active Voice का ऑब्जेक्ट दे रखा है स्वीट्स, तो ये सब्जेक्ट का वर्क करेगा Passive Voice में, तो स्वीट्स हमारा आ गया। और गाइज अगर Active सेंटेंस, Active Voice का सेंटेंस प्रेजेंट डेफिनेट है तो Passive Voice में प्रेजेंट इंडेफिनिट जो है वो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में चेंज हो जाता है। और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की हेल्पिंग वर्ब होती है इज, एम, आर, सिंगुलर के साथ इज, प्लूरल के साथ आर और आई के साथ हमारा एम यूज होता है। तो गाइज आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, देख रहे होंगे सब्जेक्ट हमारा स्वीट्स दे रखा है जो कि प्लूरल है, तो इसका हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी हमारी आर, तो स्वीट्स आर। फिर हमारी वर्ब क्या दे रखी है, लाइक, यानी पसंद करने की, और व-, आ, वर्ब की थर्ड फॉर्म हम लोग यूज़ करेंगे Passive Voice में, तो लाइक की थर्ड फॉर्म होती है लाइक्ड, तो स्वीट्स आर लाइक्ड। अब हमारा सब्जेक्ट क्या दे रखा है Active Voice में, चिल्ड्रन, तो हमारे Passive Voice में ऑब्जेक्ट कवर करेगा तो वो चिल्ड्रन आ जाएगा। और मैंने बताया कि ऑब्जेक्ट के पहले बाई प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर हमारा बन जाएगा बाई चिल्ड्रन। तो हमारा पूरा सेंटेंस का जो स्ट्रक्चर होगी Passive Voice में, sweets are liked by children. तो ये हमारी पूरी बेसिक हो गया जो Active and Passive Voice का होता है। तो गाइस चलिए हम लोग इसमें जो मेन टॉपिक होता है कि Pronoun changement कैसे होता है, कि हम लोग ही का हिम कर देते हैं, आई का मी कर देते हैं, वी का अस कर देते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए हम लोग इसे क्लियर कर लेते हैं। तो गाइस चलिए यहाँ पर आपके कुछ सब्जेक्ट दे रखे हैं जिनको हम लोग Passive Voice में ऑब्जेक्ट के रूप में चेंज कर लेते हैं, या फिर ऑब्जेक्ट को Active Voice या Passive Voice में सब्जेक्ट के रूप में चेंज कर लेते हैं। तो गाइस अगर बात करें आई, जो कि हमारा सब्जेक्ट है, आई का मीन्स होता है मैं से। और गाइस I को हम लोग अगर प-, इसके पोजेसिव एडजेक्टिव की बात करें तो माई होता है, और अगर ऑब्जेक्ट की बात करें तो वो होता है मी। तो आई का पोजेसिव क्या हो जाएगा माई, और ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा मी। तो हम लोग गाइस I का जो ऑब्जेक्ट है ये हमारे वर्क आएगा Passive Voice में। तो गाइस I का ऑब्जेक्ट होता है मी। वी का अगर पोजेसिव बात करें तो अवर होता है, और अगर ऑब्जेक्ट की बात करें तो वी का ऑब्जेक्ट होता है अस। तो गाइस हमारे लिए Active और Passive Voice में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप लोग इन दोनों को जरूर याद रखिएगा, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को। तो वी का ऑब्जेक्ट हो जाएगा अस, यू का गाइस ऑब्जेक्ट यू ही होता है और पोजेसिव योर होता है। ही अगर वो मेल दे रखा है, किसी का नेम दे रखा है, आप लोग याद रखिएगा किसी का नेम दे रखा है और वो मेल है, या फिर अगर आपका सब्जेक्ट ही दे रखा है तो उसका ऑब्जेक्ट होता है हिम, और पोजेसिव की बात करें तो हिज होता है। और गाइज अगर बात करें सी, सी हमारा सब्जेक्ट है या फिर किसी का नेम दे रखा है बट वो फीमेल है, तो गाइज उसके लिए हम लोग ऑब्जेक्ट हर का यूज़ करेंगे और पोजेसिव भी हर ही होता है सी का। तो गाइज हमारा जो लास्ट सब्जेक्ट दे रखा है दे, गाइज दे का अगर पोजेसिव की बात करें तो देयर होती है, T H E I R, और अगर दे के ऑब्जेक्ट की बात करें तो देम होती है। तो आप लोग इन पॉइंटों को जरूर याद कर लें, तभी आप लोग इनके Active Voice में सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में चेंज कर सकते हैं और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में चेंज कर सकते हैं।
तो गाइस ये पूरा Basic हो गया है। तो चलिए गाइस हम लोग बात कर लेते हैं किसी सेंटेंस को कौन से सेंटेंस में चेंज करेंगे, तो वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहीं से हमारा पूरा Basic है इसका। तो आज हम लोग इस पार्ट में पूरा Basic पार्ट क्लियर कर लेंगे। और गाइस हम लोग नेक्स्ट पार्ट में जो कुछ पॉइंट होते हैं जो कि आपके डिफेंस एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वहाँ से क्वेश्चन जरूर बनते हैं, तो हम लोग उन्हें नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। तो गाइस अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस बात हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं, अगर किसी सेंटेंस को Active Voice से Passive Voice में चेंज करना है तो हम लोग किस प्रकार से चेंज करेंगे। तो गाइस अगर आपका Active Voice में सेंटेंस दे रखा है पी I T यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में दे रखा है, तो उसे हम लोग Passive Voice में प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज़ करेंगे। तो आप लोग इन बातों को याद रखिए, अगर Active में सेंटेंस प्रेजेंट डेफिनिट में दे रखा है तो हम लोग Passive में उसी को प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में चेंज करेंगे। तो गाइस अगर बात कर लेते हैं प्रेजेंट डेफिनिट में क्या होता है, तो गाइस हमारी स्ट्रक्चर वही होती है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। तो गाइस अगर Active प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की बात करें तो हम लोग वर्ब में एस या ई एस का यूज़ करते हैं जब हमारा सेंटेंस जो सॉरी जो हमारा सब्जेक्ट होता है अगर वो सिंगुलर है तो हम लोग वर्ब के साथ एस ई एस लगा देते हैं, नहीं तो नहीं लगाते हैं। और अगर सेंटेंस निगेटिव है तो हम लोग do does का यूज़ करते हैं। तो गाइस अगर बात करें अगर उसका Passive बना रहे हैं हम लोग प्रेजेंट डेफिनिट का, तो वहाँ पर हम लोग इज एम आर का यूज़ करेंगे। और हमें पता है कि Passive Voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते हैं, जबकि Active Voice में प्रेजेंट डेफिनिट टेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो ये हमारा हो गया सबसे पहला प्रेजेंट इंडेफिनिट को चेंज करेंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में। चलिए गाइस हमारा नेक्स्ट पॉइंट दे रखा है, अगर हमारा Active सेंटेंस Active Voice का सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में दे रखा है तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की बात कर लेते हैं, सेंटेंस होता कैसा है। तो सबसे पहले आपका सब्जेक्ट आता है, फिर हेल्पिंग वर्ब आती है जो कि होती है इज एम आर। तो ये मेन पॉइंट है कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस को कैसे पहचानेंगे, उसमें हेल्पिंग वर्ब आती है इज एम आर और वर्ब की I N G form आती है Active Voice में। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस क्या हो गया हमारा इज एम आर और वर्ब की वर्ब में I N G form आती है। और गाइज अगर हमारा सेंटेंस Active में दे रखा है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, तो हम लोग Passive में इज एम आर के साथ बीइंग हेल्प बीइंग का यूज़ कर लेंगे। तो आप लोग याद रखिएगा इज एम आर दे रखा है तो इसके साथ हम लोग बीइंग ऐड कर देंगे, यानी प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में इज आ रहा है तो हम लोग Passive Voice बनाने में इसके साथ बीइंग का यूज़ करेंगे, is being, am being, are being और वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। तो गाइस अगर ये आपको अभी समझ में नहीं आ रहा है तो हम लोग एग्जांपल की बात करेंगे तो आप लोगों को बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। हम लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए रख रखे हैं, यानी कि थर्टीन से फोर्टीन क्वेश्चन है जिसमें हम लोग प्रैक्टिस भी कर लेंगे। चलिए गाइस अगर आपका सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में दे रखा है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस आप लोग जानते होंगे, हमारी हेल्पिंग वर्ब आती है हैज़ हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है Active Voice में। तो अगर आपका Active Voice में सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में दे रखा है तो हम लोग Passive Voice में चेंज करते समय प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में बदल देंगे, यानी हैज़ बीन have been में चेंज कर देंगे। तो हैज़ हैव हमारा क्या बन जाएगा, हैज़ बीन have been, और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, हमें कंफर्म है कि Passive Voice में वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आएगी। तो चलिए गाइज अगर बात करें प्रेजेंट में कितने टेंस की Passive Voice बनती है, तो गाइज प्रेजेंट में सिर्फ तीन टेंस की Passive Voice बनती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट की, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की और प्रेजेंट परफेक्ट की। तो आप लोग याद रखिएगा Active Voice अगर बात करें, Active Voice यानी जो प्रेजेंट इंडेफिनिट का टेंस, प्रेजेंट का जो पार्ट होता है इसमें सिर्फ तीन टेंस की Passive Voice बनती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट। तो चलिए गाइज हम लोग पास्ट वाले टेंस की बात कर लेते हैं। तो गाइज अगर आपको कोई सेंटेंस पास्ट में दे रखा है तो हम लोग उसे Active Voice से Passive Voice में कैसे चेंज करेंगे, तो हम लोग इसमें बात करने वाले हैं। तो गाइज अगर आपका कोई सेंटेंस यानी अगर आपका सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में दे रखा है तो उसे हम लोग Passive Voice में बनाते समय पास्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं पास्ट इंडेफिनिट टेंस की पहचान क्या होती है। तो गाइज इसमें वर्ब की सेकेंड फॉर्म आती है और ये हमारा सिंपल टेंस में होता है, और अगर निगेटिव सेंटेंस है तो उसमें हम लोग डिड नॉट का यूज़ करते हैं। तो इस प्रकार आप पहचान सकते हैं कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस कैसे होता है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म सिंपल सेंटेंस में आती है और अगर निगेटिव है तो डिड हेल्पिंग वर्ब का यूज़ करते हैं। तो गाइज अगर हम लोग इसे Passive में चेंज करते हैं तो हम लोग इसे पास्ट कॉन्टिन्यूअस में यूज़ करेंगे, यानी वॉज वर लगा देंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती ही है Passive Voice में। तो यानी हमारा स्ट्रक्चर वही रहेगा, सब्जेक्ट, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, ऑब्जेक्ट, ये हमारा हो गया पास्ट इंडेफिनिट। अगर हम लोग इसे Passive Voice में चेंज कर रहे हैं तो ऑब्जेक्ट हमारी फिर आएगी वॉज या वर, वर्ब की थर्ड फॉर्म, और फिर बाई और प्लस जो हमारा Active Voice में सब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट कवर करेगा। तो हम लोग इसे एग्जाम्पल में क्लियर कर लेंगे। तो गाइस थोड़ा वीडियो बड़ा हो जाएगा लेकिन आपको पूरा क्लियर हो जाएगा इसी पार्ट में बेसिक। तो गाइस अगर पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में Active Voice दे रखा है, अब पास्ट कॉन्टिन्यूअस की पहचान क्या होती है, तो हम लोगों ने अभी बात करी कि वॉज वर आता है। तो गाइस अगर आपका Active Voice में सेंटेंस दे रखा है पास्ट कॉन्टिन्यूअस में, यानी वॉज वर और वर्ब की आईएनजी फॉर्म होती है, तो ये हमारा Active Voice सेंटेंस होगा पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का। तो गाइस अगर हम लोग इसको Passive Voice में चेंज करेंगे तो वॉज वर के साथ हम लोग बीइंग का यूज करेंगे, यानी वॉज बीइंग, वर बीइंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आती है। तो आपको समझ में आ गया होगा, यानी अगर सेंटेंस हमारा Active Voice में पास्ट कॉन्टिन्यूअस में दे रखा है तो अगर हम लोग इसे Passive Voice में चेंज कर रहे हैं तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस की जो हेल्पिंग वर्ब होती है वॉज या वर, उसमें हम लोग बीइंग ऐड कर देंगे, बी ई I N G और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो गाइस हमारा नेक्स्ट जो दे रखा है, अगर पास्ट में आपका सेंटेंस पास्ट परफेक्ट टेंस में दे रखा है तो हम लोग उसे पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में यूज करेंगे Passive Voice बनाते समय। जैसा कि हमारे प्रेजेंट में था वैसा ही हमारा बिल्कुल पास्ट में है। बस अगर आपका सेंटेंस पास्ट परफेक्ट टेंस में दे रखा है, और गाइस पास्ट परफेक्ट टेंस की पहचान होती है कि हैड आता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो इस प्रकार आप पहचान सकते हैं कि हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर सेंटेंस में आ रही है तो हमारा पास्ट परफेक्ट है।
और अगर हम लोग उसको PassiveVoice में चेंज करेंगे तो हम लोग हैड को क्या कर देंगे, हैड बीन में चेंज कर देंगे, यानी पास्ट परफेक्ट को पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में चेंज कर देंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती ही है हमारी PassiveVoice में। तो इस प्रकार हमारा पास्ट भी क्लियर हो गया। तो गाइज अगर बात करें पास्ट में कितने टेंस की PassiveVoice बनती है, तो गाइज पास्ट में भी पाँच टेंस की PassiveVoice बनती है, सॉरी थ्री सेंटेंस की PassiveVoice बनती है, यानी past indefinite, past continuous, past perfect की ही PassiveVoice बनती है। गाइज ये आपको क्लियर हो रहा है। तो चलिए गाइज हम लोग बात कर लेते हैं फ्यूचर टेंस में। तो गाइज फ्यूचर टेंस में सिर्फ दो, आ, सेंटेंस की PassiveVoice बनती है, एक फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस की और दूसरा फ्यूचर परफेक्ट टेंस की। बस इन्हीं दो की PassiveVoice बनती है, यानी टोटल बात करें तो एट टेंस की PassiveVoice बनती है, प्रेजेंट में तीन, पास्ट में तीन, फ्यूचर में सिर्फ दो। तो चलिए गाइस अगर आपका सेंटेंस फ्यूचर इंडेफिनिट में दे रखा है, फ्यूचर इंडेफिनिट की पहचान क्या होती है, विल सेल और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो ये हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट है। और अगर हम लोगों को इसमें, आ, इसको PassiveVoice में चेंज करना है तो फ्यूचर इंडेफिनिट को फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस में चेंज कर देते हैं। और फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस की हेल्पिंग क्या होती है, विल बी शैल बी, और वर्ब की थर्ड फॉर्म हमारी PassiveVoice में बनेगी, यानी विल शैल चेंज हो जाएगा विल बी शैल बी में। आप लोग याद रखिएगा विल बी शैल बी में चेंज होता है, ना कि विल बीइंग शैल बीइंग में, यानी फ्यूचर इंडेफिनिट चेंज होगा फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस में। चलिए गाइस अगर आपका सेंटेंस फ्यूचर परफेक्ट टेंस में दे रखा है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में यानी एफपीटी में दे रखा है, और एफपीटी की पहचान होती है विल हैव, शैल हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। अगर ये Active Voice में दे रखा है तो PassiveVoice में चेंज करते, करते समय फ्यूचर परफेक्ट को फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज कर देते हैं, यानी विल हैव को बना देंगे विल हैव बीन और शैल हैव को बना देंगे शैल हैव बीन, और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है हमारी PassiveVoice में, सॉरी PassiveVoice में। तो गाइस इस प्रकार आपके जितने भी बेसिक थे वो मैंने पूरे क्लियर करा दिए हैं। तो अगर आपको ये समझ में नहीं आया, आया तो आप लोग बार, वीडियो को पॉज करके पीछे आइए और आप लोग एक बार फिर से इसे क्लियर करिए। अगर आपको बेसिक टेंस क्लियर है तभी ये आपको समझ में आएगा। तो गाइस अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप, आप लोग एक बार वीडियो को पीछे कर लीजिए और फिर एक बार समझ लीजिए। तो चलिए गाइस अब हम लोग इन सेंटेंस की प्रैक्टिस करते हैं और गाइस आपको प्रैक्टिस में बहुत मजा आने वाला है अगर आपने पूरा बेसिक समझ लिया होगा तो। चलिए गाइस सबसे पहले हमारा सेंटेंस दे रखा है मोहन प्लेस क्रिकेट। तो सबसे पहले आप लोग सेंटेंस को पहचानिए कि हमारा सेंटेंस, अ, किस में दे रखा है। तो गाइस देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट है, वर्ब है, वर्ब में एस या ई एस का प्रयोग किया गया है और ऑब्जेक्ट है। तो हमें हम पहचान गए कि हमारा प्रेजेंट का इंडेफिनिट टेंस है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस मैंने बताया था चेंज होता है PassiveVoice में प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में। आप लोग को अगर याद होगा तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या थी, इज एम आर थी। तो ये हमारा उसी में चेंज होगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाएगी। तो चलिए गाइस यहाँ पर हमारा Active Voice में ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, क्रिकेट, तो ये हमारा Passive Voice में सब्जेक्ट का वर्क करेगा, वर्क करेगा। अगर आपको इसकी स्ट्रक्चर ध्यान हो तो जो Active Voice में जो ऑब्जेक्ट होता था वो Passive Voice में सब्जेक्ट का वर्क करता था, तो ये हमारा क्रिकेट उठकर सब्जेक्ट में आ जाएगा Passive Voice में। तो मोहन प्लेस क्रिकेट का ऑब्जेक्ट क्या है, क्रिकेट, तो ये हमारा सब्जेक्ट कवर करेगा Passive Voice में, तो क्रिकेट आ गया। अब मैंने आपको बता दिया कि प्रेजेंट इंडेफिनिट है तो वो चेंज होगा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में, तो क्रिकेट के साथ हमारी सिंगुलर है तो इसके साथ इज आ जाएगा, तो क्रिकेट इज। अब हमारी वर्ब क्या दे रखी है, प्ले, तो हमारा बन जाएगा प्लेड। अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, मोहन, और मोहन के पहले मैंने बताया था ऑब्जेक्ट के पहले बाई प्रीपोजिशन का यूज़ करेंगे प्रीपोजिशन में, तो हमारा सेंटेंस बनेगा cricket is played by Mohan. तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए गाइस हमारा जो, अ, सेकंड सेंटेंस दे रखा है सी सिंग्स अ सॉन्ग, तो गाइस ये भी हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है। कैसे पहचाना आप लोगों ने, सब्जेक्ट वर्ब में एस ई आई एस और फिर हमारा ऑब्जेक्ट आ रहा है, तो हम लोग पहचान गए कि हमारे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की पहचान है। और अगर हम लोग इसका Passive Voice बनाते हैं तो हम लोग उसे चेंज करते हैं प्रेजेंट कॉन्टीन्यूअस टेंस में, और कॉन्टीन्यूअस में होती है हेल्पिंग वर्ब is M R. तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, ए सॉन्ग, तो ये हमारा सब्जेक्ट कवर करेगा Passive Voice में, तो हम लोगों ने इसको उठा लिया तो ये हमारा आ गया ए सॉन्ग। अब सिंगुलर है तो इज हेल्पिंग वर्ब आ गई हमारी, तो ए सॉन्ग इज। अब वर्ब की थर्ड फॉर्म, सिंग की थर्ड फॉर्म क्या होती है, सिंग सैंग संग, तो एस यू एन जी हमारी थर्ड फॉर्म आ गई। अ सॉन्ग इज संग। अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, सी, तो ये हमारा इसमें वर्क करेगा, यानी Active Voice में जो सब्जेक्ट होता है Passive Voice में ऑब्जेक्ट कवर करता है, तो सी हमारा सब्जेक्ट है, तो Passive Voice में ऑब्जेक्ट क्या आ जाएगा, सी का ऑब्जेक्ट मैंने Pronoun changement में बताया था कि सी का ऑब्जेक्ट होता है हर, तो बाई, और हमारा उसके पहले बाई का यूज़ करेंगे प्रीपोजिशन का, और फिर आ जाएगा हर, तो हमारा सेंटेंस क्या बनेगा, a song is sung by her. तो इस प्रकार हमारा Passive Voice चेंज हो गया है। चलिएगा इस नेक्स्ट दे रखा है हमारा थर्ड सेंटेंस दे रखा है आई नो हर। तो गाइस हमारा ये भी हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का है, क्योंकि आई हमारा प्लूरल है और प्लूरल के साथ हम लोग वर्ब में एस ई आई एस का यूज़ नहीं करते प्रेजेंट इंडेफिनिट में। और मैंने बताया था प्रेजेंट इंडेफिनिट चेंज होगा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में। तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, हर, तो इसे हम लोग सब्जेक्ट में चेंज कर लेंगे और हर का सब्जेक्ट होता है सी, तो सी आ गया। फिर हमारी सी के साथ सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब यूज़ होगी तो इज आ गया, सी इज। फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो नो की थर्ड फॉर्म होती है नोन, तो सी इज नोन। अब हमारा ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट क्या दे रखा है, आई, तो हमारा Passive Voice में ऑब्जेक्ट का वर्क करेगा, तो आई का ऑब्जेक्ट क्या होता है, मी, तो बाई मी, तो she is known by me. तो इस प्रकार ये हमारा सेंटेंस बन गया। चलिए गाइस नेक्स्ट सेंटेंस की बात कर लेते हैं। और गाइस अगर आपको समझ में आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक जरूर कर देना, और अगर समझ में नहीं आ रहा है तो एक बार पीछे रिवाइंड करके जरूर देखिएगा। तो गाइज Active Voice में सेंटेंस दे रखा है TV does not store the data. तो आपने यहाँ पर देखा डज नॉट, ये हमारी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में होती है, डू या डज, जो कि निगेटिव सेंटेंस में होती है, तो डू नॉट या डज नॉट लगा है तो हमें पता लग गया कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का निगेटिव सेंटेंस है। और गाइज अगर आप लोग याद रखें कि जो हमारा Active Voice में जैसा सेंटेंस दे रखा है Passive Voice में भी वैसा ही चेंज करते हैं। अगर Active Voice में सिंपल दे रखा है तो Passive Voice सिंपल बनाएंगे, अगर Active Voice में निगेटिव दे रखा है तो Passive Voice में निगेटिव बनाएंगे, अगर Active Voice में इंटेरोगेटिव दे रखा है तो Passive Voice में भी इंटेरोगेटिव ही बनाएंगे। तो आप लोग इन बात को क्लियर रखिएगा। तो गाइस यहाँ पर हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस दे रखा है जो कि निगेटिव है, तो Passive Voice में ये हमारा चेंज होकर निगेटिव में ही बनेगा। और गाइस प्रेजेंट डेफिनिट चेंज होता है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में। तो हमारा Active Voice में ऑब्जेक्ट दे रखा है द डाटा, तो ये हमारा सब्जेक्ट कवर करेगा। तो गाइस इसे हम लोग आगे उठा लेंगे, यानी द डाटा को हम लोग उठाकर यहाँ पर ले आएंगे, सब्जेक्ट कवर करेगा। तो द डाटा, द डाटा, फिर हमारी हेल्पिंग वर्ब क्या आएगी, इज, तो द डाटा इज, फिर हमारा निगेटिव दे रखा है तो निगेटिव ही आएगा, तो not, the data is not. अब स्टोर की थर्ड फॉर्म स्टोर्ड, अब हमारा सब्जेक्ट क्या दे रखा है Active Voice में, टीवी, तो वर्क करेगा ऑब्जेक्ट का, तो बाई टीवी, तो the data is not stored by TV और लास्ट में फुल स्टॉप। चलिए गाइस नेक्स्ट सेंटेंस दे रखा है do you help your friends. तो गाइस आपने यहाँ पर देखा सेंटेंस की शुरुआत हेल्पिंग वर्ब से हो रही है और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ रहा है, तो हमें पता लग गया कि हमारा सेंटेंस इंटेरोगेटिव है। और गाइज मैं आपको बता दूं, अगर Active Voice में इंटेरोगेटिव दे रखा है तो Passive Voice में भी इंटेरोगेटिव बनाएंगे, जैसा बना है बस वैसा बनाइए, बस आपको सेंटेंस चेंजमेंट करना है। तो गाइज प्रेजेंट डेफिनेट को चेंज करते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में Passive Voice बनाते समय। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है। ऑब्जेक्ट दे रखा है योर फ्रेंड्स, जो कि प्लूरल है, तो प्लूरल के अकॉर्डिंग हमारी हेल्पिंग वर्ब आएगी आर, और फिर इसके बाद हमारा सब्जेक्ट आएगा तो योर फ्रेंड्स, फिर वर्ब क्या दे रखी हेल्प, हेल्प की थर्ड फॉर्म हेल्प्ड, और फिर हमारा सब्जेक्ट क्या दे रखा है यू, जो कि Passive Voice में ऑब्जेक्ट कवर करेगा तो बाय यू, तो are your friends helped by you, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है when does he help me. तो गाइस आपने यहाँ पर देखा हमारा यहाँ पर क्वेश्चन वर्ड आ गया, यानी इंटेरोगेटिव ए है क्योंकि सिंपल है, अगर इंटेरोगेटिव बी होता तो नॉट का भी यूज होता, तो व्हेन आ गया और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ गया, तो हमें पता लग गया इंटेरोगेटिव सेंटेंस है। तो गाइस जैसा दे रखा है बस आपको वैसा बनाना है, बस आपको सेंटेंस में चेंजमेंट करना है। तो व्हेन दे रखा है तो आप लोग यहाँ पर व्हेन लिख दीजिए। फिर आप लोग यहाँ पर देखिए हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, मी दे रखा है। और गाइस Passive Voice में जो Active Voice का जो ऑब्जेक्ट होता है Passive Voice में सब्जेक्ट कवर करता है, तो मी का हमारा जो सब्जेक्ट बनेगा वो क्या होता है आई, और आई के अकॉर्डिंग हमारी हेल्पिंग वर्ब आती है एम, तो आई के अकॉर्डिंग हमारी हेल्पिंग वर्ब क्या आ जाएगी एम, तो डस की जगह पर हम लोग यूज़ करेंगे एम का, तो व्हेन एम, फिर हमारा सब्जेक्ट दे रखा है यहाँ पर ही, तो हम लोग यहाँ पर ऑब्जेक्ट जो हमारा दे रखा था वो सब्जेक्ट बन जाएगा, तो व्हेन एम आई, फिर हमारी वर्ब दे रखी हेल्प, तो हेल्प की हमारी थर्ड फॉर्म हो जाएगी हेल्प्ड। फिर हमारा Active Voice में सब्जेक्ट क्या दे रखा था हिम, तो वो Passive Voice में ऑब्जेक्ट बन जाएगा तो बाय हिम, तो when am I helped by him.
तो और लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाए तो लगा देंगे। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है ही इज प्रेजिंग मी। तो गाइस आपने यहाँ पर देखा इज आ गया, और मैंने बताया था अगर Active voice sentence present continuous में है तो Passive voice बनाते समय इसके साथ हम लोग बीइंग का ऐड कर देंगे और एम के साथ बीइंग ऐड कर देंगे और आर के साथ भी बीइंग ऐड कर देंगे। तो हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है मी, तो इसका सब्जेक्ट क्या हो जाएगा आई, और आई के साथ आता है एम और बीइंग ऐड कर देंगे तो I am being और प्रेज। प्रेजिंग हमारी दे रखी वर्ब में I N G form, और हमें पता है Passive voice बनाते समय वर्ब में थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, तो प्रेज की हमारी थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी प्रेज्ड। तो I am being praised. अब हमारा सब्जेक्ट क्या रखा ही, तो हमारा ऑब्जेक्ट बन जाएगा तो हिम, और हिम के पहले बाई का यूज करेंगे तो I am being praised by him, और लास्ट में फुल स्टॉप लगाए तो लगा देंगे। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है a snake has bitten the child. तो गाइस यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, सिंपल सेंटेंस है, सबसे पहले हम लोग पहचान लिया, और फिर हेल्पिंग वर्ब हैज का यूज किया गया है। और गाइस आपको पता होना चाहिए कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हेल्पिंग वर्ब हैज का यूज करते हैं, हैज हैव का, और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। तो हम लोगों ने पहचान लिया कि हमारा सेंटेंस दे रखा है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में जो कि Active voice में है, और Passive voice बनाते समय प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को चेंज कर देते हैं प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में, जिसकी हेल्पिंग वर्ब होती है हैज बीन या have been. तो गाइस सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट लेंगे, क्या दे रखा है द चाइल्ड, तो ये हम लोग का सब्जेक्ट हो गया द चाइल्ड। फिर हैज सिंगुलर है द चाइल्ड, चिल्ड्रन होता है तो हम लोग have been का यूज करते हैं, बट हमारा सिंगुलर है तो हम लोग हैज बीन का यूज करेंगे। तो द चाइल्ड हैज बीन, अब वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है जो कि लगी है तो वही लिख देंगे बीटन। अब किसके द्वारा काटा गया, स्नैक के द्वारा, तो बाई या स्नैक, और लास्ट में फुल स्टॉप लगाए तो लगा देंगे। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है they gave me a book. तो गाइज आप लोग यहाँ पर पहचानिए ये हमारा सब्जेक्ट है और फिर वर्ब की सेकेंड फॉर्म है। और गाइज अगर आपको याद होगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस में होता है सब्जेक्ट वर्ब की सेकेंड फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। तो गाइज आपने पहचान लिया कि हमारा सेंटेंस किसमें दे रखा है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में दे रखा है। और गाइज पास्ट इंडेफिनिट दे रखा है तो हम लोग Passive voice बनाते समय पास्ट कॉन्टिन्यूअस में चेंज करेंगे। तो गाइज यहाँ पर हमारे ऑब्जेक्ट दो दे रखे हैं, एक मी भी है और एक ए बुक भी है, तो आप कोई भी ले सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी ले सकते हैं, दोनों सेंटेंस आपके सही होंगे, बस आपके जो ऑब्जेक्ट में जो आपके ऑप्शन में दे रखा है आप लोग वही ऑब्जेक्ट लीजिएगा। तो मी ले लीजिए या फिर आप बुक ले लीजिए। तो गाइस सबसे पहले हम लोग मी लेते हैं, तो मी को हम लोग सब्जेक्ट बनाएंगे तो बन जाएगा आई। अब पास्ट इंडेफिनिट चेंज होता है पास्ट कंटिन्यूअस में, और गाइस I के साथ यूज करते हैं वॉज का, तो I was, फिर वर्ब क्या दे रखी है गेव, ये गिव की सेकेंड फॉर्म है और गिव की थर्ड फॉर्म होती है गिवन, तो I was given. अब जो सेकेंड ऑब्जेक्ट दे रखा था उसे वैसे ही लिख दीजिए, तो I was given a book. अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है दे, और दे का सॉरी ये सब्जेक्ट है पैसिव Active voice में, तो हम लोग अगर इसको Passive voice में चेंज करते हैं तो ऑब्जेक्ट बना देंगे, और दे का ऑब्जेक्ट होता है देम, तो बाई लगा देंगे उसके पहले बाई देम, तो I was given a book by them.
या फिर अगर आपको सेकंड ऑब्जेक्ट से बनाना है जो कि दे रखा है ए बुक, तो आप लोग इसे भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले ले लेंगे ए बुक, सिंगुलर है तो वॉज आ जाएगा, तो ए बुक वॉज, फिर वर्ब क्या दे रखी है गिव, तो गिव की थर्ड फॉर्म गिवन, तो a book was given to me कर देंगे, यानी जो हमारा सेकंड ऑब्जेक्ट दे रखा था उसे वैसे ही लिख देंगे, तो a book was given to me, और फिर ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट हमारा दे रखा है दे, और PassiveVoice में चेंज कर देंगे देम, तो बाई देम, तो a book was given to me by them. तो गाइस इस प्रकार आप लोग बना सकते हैं। हम लोगों ने एक एक पॉइंट क्लियर किया है कि अगर दो ऑब्जेक्ट दे रखे हैं तो कैसे लेंगे, और जो नेक्स्ट बचे हैं कुछ उनको नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे, क्योंकि ऐसे वीडियो हमारा बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। लेकिन I hope आपको समझ में आ रहा होगा और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा, क्योंकि इसमें बहुत मेहनत लगती है और हम लोगों ने लिख लिख के तैयार किया है, तैयार किया है पूरा कंटेंट। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा he was writing a letter. तो आपने देखा वॉज वर्ब का यूज़ किया गया, वर्ब की वर्ब में I N G form का यूज़ किया गया है, तो ये हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है और हम लोग इसको चेंज करते हैं। पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस में होती है वॉज वर, तो हम लोग इसमें बीइंग ऐड कर देते हैं, वॉज बीइंग वर बीइंग। तो हमारा सब्जेक्ट क्या मिल जाएगा अ लेटर, तो अ लेटर ले लिया, और फिर सिंगुलर है तो वॉज बीइंग आ जाएगा, तो अ लेटर वॉज बीइंग, अब वर्ब दे रखी है राइट, तो हमारा क्या बन जाएगा written, a letter was being written. अब हमारा सब्जेक्ट क्या दे, सब्जेक्ट दे रखा है ही, और PassiveVoice में चेंज करेंगे तो बन जाएगा हिम, तो बाई हिम, तो a letter was being written by him. तो इस प्रकार हमारा PassiveVoice बन गया है। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है Ramesh had written a letter. तो गाइस आपने देखा यहाँ पर हैड का यूज़ किया गया है जो कि होता है पास्ट परफेक्ट टेंस में, और गाइस हम लोग पास्ट परफेक्ट को चेंज करते हैं पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में, यानी हैड को हैड बीन में यूज़ करते हैं PassiveVoice में। तो हमारा सब्जेक्ट क्या मिल जाएगा अ लेटर, तो हम लोगों ने ले लिया अ लेटर, फिर हमारी हेल्पिंग वर्ब आएगी तो हैड बीन, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म रिटन, फिर रमेश हमारा सब्जेक्ट है जो कि ऑब्जेक्ट का वर्क करेगा तो बाई रमेश, तो a letter had been written by Ramesh. चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है my father will help you. तो गाइस आपने यहाँ पर देखा विल, तो हमें पता है कि विल और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है तो वो होती है फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में, और गाइस फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस को चेंज करेंगे तो चेंज होगा फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस में, और फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस की हेल्पिंग वर्ब होती है will be shall be. तो गाइस सबसे पहले सब्जेक्ट देखते हैं क्या दे रखा है यू, तो हम लोगों ने सब्जेक्ट लिख लिया यू, और यू के साथ हमारा विल का यूज़ करते हैं तो will be आ जाएगा क्योंकि फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस है, तो you will be. अब वर्ब क्या दे रखी हेल्प, तो हेल्प की थर्ड फॉर्म हेल्प्ड, फिर हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है माई फादर, तो बाय माई फादर, तो you will be helped by my father, तो ये हमारा PassiveVoice चेंज हो जाएगा। चलिए गाइस नेक्स्ट दे रखा है they will have finish the work. तो गाइस आपने यहाँ पर देखा will have shall have आ गया, और मैंने आपको बताया था कि फ्यूचर परफेक्ट टेंस दे रखा है। फ्यूचर परफेक्ट टेंस की पहचान क्या होती है, हेल्पिंग वर्ब होती है विल हैव, शैल हैव। तो गाइज हम लोग उसे चेंज कर देते हैं फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस टेंस में। फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टीन्यूअस टेंस में जिसकी हेल्पिंग वर्ब होती है will have been, shall have been. आप लोग याद रखिएगा बीइंग नहीं होता, not being, been, B double E N. तो हम लोग उसमें चेंज कर देंगे। देखिए हमारा सब्जेक्ट क्या दे रखा है, द वर्क, तो यहाँ पर हम लोग लिख लिया द वर्क, और द वर्क के साथ हमारी आएगी विल हैव बीन, तो विल हैव बीन। फिर हमारी वर्ब क्या दे रखी है, फिनिश्ड, जो कि थर्ड फॉर्म दे रखी है, तो हम लोग वैसे ही लिख देंगे फिनिश्ड। और फिर हमारा ऑब्जेक्ट क्या दे रखा है, दे, तो उसके बाद उसके हम उसके पहले हम लोग लगा देंगे दे का ऑब्जेक्ट क्या बना देंगे, देम, तो बाय देम, तो the work will have been finished by them. तो गाइज अगर बात करें आई और वी के साथ हम लोग सिर्फ शैल का यूज़ करते हैं और सभी के साथ हम लोग विल का यूज़ करते हैं। तो गाइज आपके लिए एक होमवर्क है, ये जो कि हमारा सेंटेंस दे रखा है, आप लोगों को बताना है कि इसका हमारा PassiveVoice क्या बनेगा। अगर आपको पूरा वीडियो समझ में आया है तो, अगर समझ में नहीं आया तो आप लोग एक बार दोबारा से रिवाइंड करके देख लीजिए। गाइज यहाँ पर Active Voice में सेंटेंस दे रखा है, is the hunter killing a bird, तो ये आपको बताना है कि इसका PassiveVoice क्या बनेगा। तो गाइज आप लोग कमेंट करके बताइएगा, हमें भी बहुत अच्छा लगा लगेगा अगर आपको ये समझ में आ गया है। तो गाइज अपने दोस्तों में प्लीज़ शेयर जरूर कर देना और अपने चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो आप लोग अपना सपोर्ट देते रहिए। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद जय भारत। और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात कर लेंगे कि इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिएगा, हम लोग पूरा बेसिक से पूरा एडवांस तक क्लियर कराएंगे। चलिए गाइज, जय हिंद जय भारत।